एक साम्राज्य की राजधानी विजयनगर। ट्वेल्थ क्लास हिस्ट्री का चैप्टर नंबर है सेवन और इस चैप्टर का समय काल है चौदहवीं से सोलहवीं सदी। देखिए, अक्सर क्या है कि हम जैसे हिस्ट्री को समझते हैं ना, इंडियन हिस्ट्री की हम बात करते हैं तो उत्तरी भारत का इतिहास हम समझते हैं, दक्षिणी भारत के इतिहास को उतना ज़्यादा महत्व हम नहीं देते हैं। लेकिन ऐसा नहीं यार, दक्षिणी भारत में भी बहुत ही शक्तिशाली साम्राज्यों की स्थापना हुई थी, जिसमें से विजयनगर साम्राज्य एक प्रमुख साम्राज्य है। तो विजयनगर एक नगर, एक साम्राज्य, एक राजधानी, इन तीनों के लिए इस शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। और इस समय इसके जो मेन अवशेष मिले हैं वो हम्पी में मिले हैं, यानी कि हम हम्पी को भी इस नाम मतलब विजयनगर को हम्पी के नाम से भी जानते हैं। तो ये जो चैप्टर है वो पूरी विजयनगर साम्राज्य की पूरी कहानी का वर्णन करता है कि किस तरीके से विजयनगर साम्राज्य का विस्तार हुआ, है ना। बहुत सारे शासकों ने यहाँ पे शासन किया, जैसे कि वहाँ के सबसे फेमस शासक थे कृष्णदेव राय, ठीक है। और उसके बाद धीरे धीरे फिर इसका पतन होना शुरू हो गया। और इस चैप्टर में पूरे तरीके से हम विजयनगर साम्राज्य की जो धार्मिक विशेषताएं हैं, सामाजिक विशेषताएं हैं, वहाँ की जो वहाँ के जो राजा थे वो किस तरीके से शासन को चलाया करते थे, उनके सेनापति किस तरीके से कार्य करते थे, ये सारी चीजें हम आज की इस वीडियो में समझने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहूंगा कि आप लोग देख रहे हैं मेरा YouTube channel Roshan Sah study point, और अभी तक आप लोगों ने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे चैनल पे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। इसके अलावा वीडियो को आप लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर भी जरूर करें। सो विजयनगर साम्राज्य की हम बात कर रहे हैं। विजयनगर साम्राज्य की जो स्थापना है वो हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने की थी तेरह सौ छत्तीस में। कब की गई थी? तेरह सौ छत्तीस में। और ये जो साम्राज्य है वो कृष्णा और तुंगभद्रा नदी के आसपास विकसित हुई थी। विशेषकर जो तुंगभद्रा नदी है उसके आसपास इस साम्राज्य का विकास हुआ था। तो यहाँ पे देखिए, विजयनगर साम्राज्य को समझने से पहले जो आपकी बुक में जो पहला टॉपिक दे रखा है उसको हम समझते हैं। जो पहला टॉपिक है वो हम्पी की खोज। हम्पी की खोज किस प्रकार से की गई, यानी कि विजयनगर साम्राज्य के जो अवशेष है उसको कैसे खोजा गया। तो देखिए, विजयनगर साम्राज्य के अवशेष की हम खोज की बात करते हैं तो यहाँ पे हम्पी की खोज में सबसे ज्यादा योगदान कॉलिन मैकेंजी का था। कॉलिन मैकेंजी ने इसकी खोज अठारह सौ में की थी, अठारह सौ ईस्वी में की थी। और Colin Mackenzie East India Company के एक अधिकारी थे, मतलब एक मानचित्रकार भी थे, एक सर्वेक्षक और एक इंजीनियर भी थे। इन्होंने विजयनगर साम्राज्य का पहला, यानी कि हम्पी का सबसे पहला सर्वेक्षण मानचित्र तैयार किया था। और इनकी जो शुरुआती जानकारी थी वो विरूपाक्ष मंदिर और जो पंपा देवी मंदिर है वहां के जो पुरोहित थे उनके स्मृतियों पर आधारित थी। स्मृति का मतलब होता है याद, यानी कि वहां के जो पुरोहित यानी कि पंडित थे उनसे पूछताछ किया, उनसे जानकारी जुटाई थी, शुरुआती जानकारी, ठीक है। इसके अलावा अगला हम डेट बताएंगे कि अठारह सौ छप्पन ईस्वी की बात करें तो यहाँ पे छायाचित्रकारों ने क्या किया, विजयनगर के जो भवन है, छायाचित्रकार यानी कि परछाई वगैरह देके जो चित्र बना देते हैं उनकी हम बात करें तो छायाचित्रकारों ने क्या किया, विजयनगर के जो भवन है यानी कि जो इमारतें हैं उनकी बहुत सारे चित्र बनाए और उससे भी हम विजयनगर साम्राज्य को जान सके, विजयनगर साम्राज्य के बारे में जानकारी जुटा सके। इसके अलावा अठारह सौ छत्तीस से क्या हो रहा था कि बहुत सारे जो अभिलेख कर्ता थे यानी कि अभिलेख शास्त्री थे, उन्होंने क्या किया, विजयनगर के जो यानी कि जो हम्पी है, हम्पी के मंदिरों के आसपास जो अभिलेख थे उन सभी अभिलेखों को इकट्ठा करना शुरू कर दिया। और इन सभी अभिलेखों की तुलना जो तेलुगु में लिखे ग्रंथ थे या फिर कन्नड़ या तमिल भाषा में जो भी या फिर यात्रियों के जो वृत्तांत लिखे गए थे उनसे मिलान किया, उनसे तुलना की और उसके बाद विजयनगर साम्राज्य के बारे में जानकारी जुटाया। तो ये हम्पी की खोज के बारे में जो चीजें बता रखी थी वो मैंने आपको समझा दिया है। अब हम समझते हैं शासक और व्यापारी जो टॉपिक है उसको। तो इसमें विजयनगर साम्राज्य के व्यापार को समझा समझाया गया है। विजयनगर साम्राज्य के जो लोग थे या जो शासक थे वो कहाँ कहाँ से व्यापार किया करते थे। तो देखिए, व्यापार मुख्यतः अरब और मध्य एशिया के देशों से होता था और वहां से हम मंगाते थे। मतलब विजयनगर साम्राज्य के जो लोग थे वो घोड़ों का आयात किया करते थे, क्योंकि मध्यकाल की हम बात कर रहे हैं, मध्यकाल में जो युद्ध है वो कुशल अश्व सेना के मदद से होता था, जिनकी मतलब अश्व सेना ज़्यादा पावरफुल होती थी वो जीत जाया करते थे। तो विजयनगर में क्या था कि घोड़ों की कमी थी, भारत में वैसे अच्छे नस्ल के घोड़े नहीं मिलते थे, तो इसको कहाँ से मंगाया जाता था? अरब और मध्य एशिया से मंगाया जाता था। देखिए, अब घोड़े के व्यापारी को अलग अलग नामों से जाना जाता है, जैसे कि इसको कुदिरई भी कहा जाता जाता था या इसको हम चेट्टी भी कहते थे, चेट्टी, और सिंपल आप घोड़ों के व्यापारी भी कह सकते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि भाई चौदह सौ अंठानवे के आसपास क्या है, भारत में पुर्तगालियों का आगमन होता है। आपको पता है कि भाई पुर्तगाल का ही यात्री था जिसका नाम था वास्को डी गामा, उसने भारत की खोज की थी। तो पुर्तगाली जब भारत में आए उन्होंने बंदूक के दम पे भारत में शासन करना स्टार्ट किया और फिर उन्होंने भी भारत में व्यापार वगैरह करना शुरू कर दिया था। इसके अलावा विजयनगर भी अपने मसालों के लिए, अपने वस्त्रों के लिए, अपने रत्न यानी कि कीमती वस्तुओं के लिए क्या था, काफी ज्यादा फेमस था। विजयनगर के बाजार भी काफी ज्यादा फेमस थी। इसके अलावा विजयनगर के जो लोग थे वो खुद महंगी विदेशी वस्तुओं की मांग किया करते थे, जैसे कि रत्नों की मांग करते थे, आभूषणों की डिमांड किया करते थे, जो कि विदेशों से भी मंगाया जाता था कई बार। और इसके अलावा विजयनगर के जो मतलब विजयनगर में जो व्यापार होता था उस व्यापार से जो टैक्स मिल रहा, जो राजस्व मिलता था, उसके कारण ही विजयनगर इतना ज्यादा समृद्ध होता जा रहा था, इतना ज्यादा अमीर साम्राज्य बनता जा रहा था। तो ये विजयनगर साम्राज्य के व्यापार के बारे में सारी चीजें बताएंगी। अब हम विजयनगर साम्राज्य पे शासन करने वाले वंशों की बात कर लेते हैं। वैसे तो चार वंशों ने विजयनगर साम्राज्य पे क्या किया था, शासन किया था, ठीक है, जिसमें से संगम वंश की हम बात कर लेते हैं। जो हरिहर और बुक्का राय थे वो संगम वंश से ही थे और संगम वंश का नियंत्रण चौदह सौ पिचासी तक माना जाता है। संगम के बाद आए जो है सुलभ, ठीक है, सुलभ का जो समय काल माना जाता है वो पंद्रह सौ तीन के आसपास तक इन्होंने शासन किया। उसके बाद तुलुब का नाम बता दे आप, और तुलुब के बाद एक और चौथा जो वंश आया। अब यहाँ पे हम कृष्णदेव राय की बात कर लेते हैं। विजयनगर साम्राज्य के जो सबसे शक्तिशाली शासक थे वो कृष्णदेव राय ही थे और इनका संबंध तुलुव वंश से था। किस वंश से थे ये? तुलुव वंश से, ठीक है। और देखिए कृष्णदेव राय विजयनगर साम्राज्य के विस्तार में और उसके सुदृढ़ीकरण में यानी कि उसको मजबूत बनाने में विशेष योगदान दिया था। जैसे कि उनके समय काल में ही तुंगभद्रा और कृष्णा नदी के बीच का जो क्षेत्र है जिसको हम रायचूर द्वाब बोलते हैं उसको हासिल किया गया पंद्रह सौ बारह में। इसके अलावा उड़ीसा के शासकों का दमन किया गया, मतलब उनको भी हराया गया पंद्रह सौ चौदह में।
बीजापुर के जो सुल्तान थे उनको भी बुरी तरीके से पराजित किया गया पंद्रह सौ बीस में, और ये कृष्णदेव राय के समय काल में हुआ था। कृष्णदेव राय बहुत ही ज्यादा पावरफुल शासक थे। इसके अलावा इन्होंने क्या किया था, विजयनगर साम्राज्य में अनेक मंदिरों का निर्माण करवाया, ठीक है, और उन सभी मंदिरों में गोपुरमों को जुड़वाया। अब ये गोपुरम क्या होते हैं भैया, देखिए गोपुरम होता है मंदिर का प्रवेश द्वार। आप लोगों ने साउथ की मूवियों में देखा होगा कि बहुत ऊंचे ऊंचे मंदिर होते हैं, वो मंदिर नहीं है, मंदिर तो नीचे है, बाकी वो जो ऊंची इमारतें दिख रही होती है वो गेट टाइप का दिख रहा होता है, वो एंट्री एंट्री गेट होता है मंदिर का, जिसको हम गोपुरम बोलते हैं। इसके अलावा कृष्णदेव राय ने क्या किया, अपने माँ के नाम पर विजयनगर के आसपास ही एक उपनगर की स्थापना करवाई जिसका नाम था नगलपुरम, ठीक है, नगलपुरम नामक उपनगर की स्थापना कृष्णदेव राय ने ही करवाई थी। तो ये कृष्णदेव राय की प्रमुख उपलब्धियों में सारी चीजें आप बता सकते हैं। अब देखिए, अब हम बात करेंगे विजयनगर साम्राज्य के पतन के बारे में, क्योंकि ये पतन वाला टॉपिक जो है वैसे एंड में होना चाहिए, लेकिन शुरू में ही बता रखा है, ठीक है। जो topic number two point two है उसी में सारी चीजें बता रखी है एन सी ई आर टी book में, तो आप इसको देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम बात कर लेते हैं कृष्ण कृष्णदेव राय के मरने के बाद क्या होता है कि विजयनगर साम्राज्य जो है अपने पतन के कगार पे आ जाता है, मतलब उसका धीरे धीरे खात्मा होना शुरू हो जाता है। अब मैं आपको बता दूं, कृष्णदेव राय ने जो शासन किया था वो पंद्रह सौ नौ से लेके पंद्रह सौ उनतीस तक शासन किया था। पंद्रह सौ उनतीस में उनके मृत्यु के बाद क्या होता है, वहां पे तनाव की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, ठीक है। मैं सबसे मेन कारण तो भाई ये था कि यहाँ पे उत्तराधिकारी को लेकर क्या होता है, संघर्ष हो जाता है, ठीक है। संघर्ष की जितने भी मतलब उत्तराधिकारी थे विजयनगर साम्राज्य की या फिर जो सेनापति थे, उनके बीच में क्या हो गया, गृह युद्ध हो गया, आपस में वो लोग लड़ने लग गए। इसके अलावा कृष्णदेव राय के मरने के बाद कोई पावरफुल शासक नहीं बचा, कोई शक्तिशाली शासक नहीं बचा जो कि विजयनगर साम्राज्य को सही से चला सके, ठीक है। एक कारण तो आप ये दे सकते हैं। इसके अलावा आप बता सकते हैं तालीकोटा का युद्ध, ये सबसे मेन कारण था। तालीकोटा के युद्ध में जो सेना प्रधानमंत्री थे उस समय वहां के विजयनगर की, वो राम राय थे। राम राय के नेतृत्व में क्या हुआ, तालीकोटा का युद्ध विजयनगर विजयनगर ने लड़ा था। और तालीकोटा को हम राक्षसी तागड़ी के नाम से भी जानते हैं इस युद्ध को। और इस युद्ध में क्या हुआ था, बीजापुर, अहमदनगर और गोलकुंडा, इन तीनों जगह की सेना ने मिलकर विजयनगर साम्राज्य के ऊपर हमला किया था। कौन से जगह की सेना, बीजापुर, अहमदनगर और गोलकुंडा, है ना, मिलके हमला किया विजयनगर साम्राज्य पे और विजयनगर की सैनिकों को हरा दिया और पूरे नगर को लूटना स्टार्ट कर दिया, लूट कर आग लगा दिया, बर्बाद कर दिया इस शहर को, ठीक है। तो इस तरीके से विजयनगर साम्राज्य का खात्मा हो गया। ये सारे पॉइंट्स आप विजयनगर साम्राज्य के अंत में बता सकते हैं। तीन पॉइंट मैंने आप लोगों को बता दिया है, ठीक है।
अब हम राय तथा नायक वाला जो टॉपिक है उसको हम समझते हैं। तो राय का मतलब आप समझ चुके हैं, विजयनगर साम्राज्य के राजा को हम क्या बोलते हैं, राय बोलते हैं। वैसे इस टॉपिक में नायक और अमर नायक के बारे में बताया गया है। अमर नायक प्रणाली काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये पूछा जाता है। देखिए नायक की हम बात करें तो नायक होते थे सेना प्रमुख। सेना प्रमुख आप समझते हैं, ठीक है। तो सेना प्रमुख होते थे, इनको किले दिए जाते थे, किलों पर नियंत्रण रखने का काम करते थे, ठीक है। इसके अलावा ये ज़्यादातर उपजाऊ भूमि के तलाश में भ्रमणशील रहते थे, मतलब उपजाऊ भूमि की तलाश में घूमते रहते थे ताकि सैनिकों के लिए भोजन की व्यवस्था की जा सके, है ना। और ये ज़्यादातर तेलुगु और कन्नड़ भाषा बोलते थे, जो भी मतलब विजयनगर साम्राज्य के जो नायक थे। अब हम अमर नायक की बात कर लेते हैं। अमर नायक प्रणाली क्या है? देखिए अमर नायक प्रणाली विजयनगर साम्राज्य की एक प्रमुख राजनीतिक खोज मानी जाती है। अब राजनीतिक खोज हम इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये कहीं और से लिया गया प्रणाली है और ये दिल्ली सल्तनत से ली गई थी। दिल्ली सल्तनत में इक्ता प्रणाली थी, जहाँ पे क्या होते थे, कुछ इक्तादार हुआ करते थे। इक्तादार को क्या कुछ मान लो कि जैसे कुछ अधिकारी नहीं होते, जैसे आई ए एस या फिर I P S अधिकारी होते हैं जो कि एक जिले की पूरी प्रशासन व्यवस्था को संभालते हैं, उसी तरीके से कुछ इक्तादार हुआ करते थे दिल्ली सल्तनत में, ठीक है। और ये पूरे जिले की शासन व्यवस्था को क्या करते थे, संभालते थे इक्तादार। और इसी तरीके से ये व्यवस्था जो है, इक्ता प्रणाली जो है, उसी की नकल थी अमर नायक प्रणाली। अब अमर नायक थे कौन? देखिए अमर नायक सैनिक कमांडर हुआ करते थे और जिन्हें राय के द्वारा प्रशासन क्षेत्र दिया जाता था। मतलब राय यानी कि विजयनगर का जो राजा है वो अमर नायकों को क्या देता था, राज्य करने के लिए क्षेत्र दिया करता था, जहां से अमर नायक क्या करते थे, अपनी शासन व्यवस्था को चलाया करते थे। अब इनका काम क्या था भाई, एक किसानों से, शिल्पकर्मियों से या फिर जो व्यापारी है उनसे भू राजस्व वसूला करते थे और जितने भी कर है उसको वसूलने का काम करते थे। अब कर का कुछ भाग अपने पास रख लिए, जैसे कि उनके पास हाथियों का दल है, घोड़ों का दल है, तो उसके रख रखाव के लिए पैसे रख लिए। बाकी ये क्या करते थे, कुछ कुएं वगैरह करवा कुएं का निर्माण करवाने में या सिंचाई की व्यवस्था करवाने में या फिर मंदिर निर्माण में भी क्या करते थे, ये कर को खर्च कर दिया करते थे। देखिए जब युद्ध होता था ना, तो युद्ध के समय ये अमर नायक क्या करते थे, अपने सैनिकों के साथ, राजा के साथ युद्ध में भाग लिया करते थे। मतलब इनका मेन का काम था युद्ध के समय राजाओं को सपोर्ट करना, उनको सहायता प्रदान करना, ठीक है। अमर नायक राजा को वर्ष में एक बार भेंट भी भेजा करते थे, उनको गिफ्ट दिया करते थे, है ना। और कभी कभी राजकीय दरबारों में अपनी स्वामी भक्ति प्रकट करने के लिए खुद भी उपस्थित हो जाया करते थे, ठीक है। अब राजा क्या करता था, राजा इनका ट्रांसफर करता रहता था, मतलब एक जगह से दूसरे जगह पे भेजता रहता था, कहीं भी एक जगह पे फिक्स होकर नहीं रहने देते थे, क्योंकि अगर एक जगह पे ये टिक गए तो वहां की शासन व्यवस्था को अपने कंट्रोल में ले सकते थे। इसलिए राजा इनको स्थानांतरित करके उनके ऊपर नियंत्रण का एक तरीके से दावा करता था, अपना नियंत्रण दिखाता था। तो ये आपका अमर नायक प्रणाली है। सो दोस्तों मैं आज की इस वीडियो में मेरे को जितने भी टॉपिक समझाने थे मैंने समझा दिया है, और वीडियो काफ़ी ज़्यादा लेंदी हो चुका है। मैं आठ आठ मिनट दस मिनट की ही वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में मैंने जितने भी टॉपिक आपको समझाए आपको समझ में आ गया होगा। किसी भी टॉपिक में दिक्कत है कमेंट में आप मेरे को जरूर बताएं। चैप्टर वैसे ज़्यादा लेंदी है नहीं, कोशिश करेंगे कि चार पार्ट में ही हम इस चैप्टर को ख़त्म कर दें, ठीक है। तो मिलते हैं फिर आप लोगों से अगली वीडियो में। यार वीडियो को शेयर जरूर कर देना, ठीक है। तो मिलते हैं आप लोगों से फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, अपना ख्याल रखें।